नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका teach to each YouTube channel में और आज लेके आया हूं मैं आपके लिए एसक्यूएल का एक स्पेशल question जो कि interview में आपको कहीं पे भी मिल सकता है। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए जानते हैं कि आज का हमारा प्रश्न क्या है। देखिए, मेरे पास यहाँ पे टूर्नामेंट का डेटा है जिसमें टीम वन और टीम टू यानी किन दो टीम के बीच में मैच खेला गया था उनके नाम है और साथ में जिस टीम ने वो मैच जीता था उसका भी नाम है। लेकिन जो मेरे को उसका आउटपुट चाहिए वो इस तरीके से चाहिए कि हर टीम का नाम, उसके आगे उसने कितने मैचेस खेले, कितने उसमें से जीते और कितने उसमें से हारे, कुछ इस तरीके का मेरे को आउटपुट चाहिए। तो देखिए, इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं सबसे पहले वो जान लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, टीम वन और टीम टू को एक साथ ले आएंगे, ठीक है। टीम वन और टीम टू इसको एक साथ ले आएंगे जिससे कि हमें ग्रुप बाय आगे जाके लगाने में आसानी हो और कैलकुलेशन के लिए भी। अब सेकंड नंबर पे हम क्या करेंगे, जो भी हमने ये टीम के नाम निकाले हैं इनको हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो जो टीम नेम है उसको कंपेयर कराएंगे जो भी विनिंग टीम का नेम होगा, ठीक है। और अगर वो टीम नेम विनिंग टीम के बराबर है तो वन आ जाए, अदरवाइज वहां पे जीरो आ जाए, ठीक है। ये हमारा सेकंड हो जाएगा। और थर्ड नंबर पे हम सम और काउंट जैसे फॉर्मूले को लिखेंगे और इसको एक साथ कैलकुलेशन करके इस तरीके का कुछ डेटा दिखाएंगे। तो जो भी स्टेप हमने यहाँ पे देखे हैं इसको हम एक एक करके लिखते हैं और देखते हैं कि हमारी क्वेरी कैसे बनती है और हमारा आउटपुट क्या आता है। तो सबसे पहले मैं आपको डेटा दिखाता हूं। यहाँ पे मेरी टेबल का नाम है ICC world cup. Okay, मैं रन करता हूं इसे। तो जो डेटा वहां पे था सेम वही डेटा यहां पे है। तो सबसे पहले मैंने कहा था आपको कि हम क्या करेंगे, टीम के नेम को एक साथ ले आएंगे टीम वन कॉलम से और टीम टू कॉलम से, करेक्ट। यहां पे हम क्या करते हैं, मैं यहां लिखता हूं टीम वन, ठीक है, और एक और मैं क्वेरी लिखता हूं यहां पे टीम टू। और अगर मैं इन दोनों को रन कराता हूं तो आप देख रहे हैं कि टीम वन का नाम आ गया है, टीम टू का आ गया है। मैं यहां पे यूज कर रहा हूं Union All, ठीक है। इससे क्या होगा, हमारा जो डेटा होता है वो एक साथ जुड़ के आ जाएगा दोनों क्वेरी का डेटा, और इसमें से डुप्लीकेट रिमूव नहीं होंगे। अगर मैं Union सेलेक्ट करता तो डुप्लीकेट रिमूव हो जाते, बट मैं ऑल सेलेक्ट कर रहा हूं तो डुप्लीकेट रिमूव नहीं होंगे। मैं इसे रन करता हूं। आप देख रहे हैं आप टीम वन के नेम से सारी टीमें यहाँ पे आ गई हैं। अब देखिए इंडिया नंबर वन पे और इंडिया नंबर टेन पे भी है, ठीक है, तो डुप्लीकेट आए हैं। हम एक और चीज यहाँ पे करते हैं, इन दोनों का नाम टीम नेम कर देते हैं जो देखने में अच्छा लगेगा और पढ़ने में भी। टीम नेम यहाँ पे आ गया है। अब दूसरे नंबर पर हमने क्या देखा था कि हम टीम के नेम को विनिंग टीम के नेम से कंपेयर करेंगे और अगर वो उसके बराबर है तो हम वहां पे वन दे देंगे, जिससे कि हम कैलकुलेट कर पाए कि जो जीतने वाली टीम है वो कितनी बार जीत रही है, ठीक है। तो देखिए अब यहां पे हम यूज करेंगे केस का। तो मैं यहां पे कॉमा करता हूं और लिखता हूं केस when.
जब टीम वन इक्वल टू हो विनर के, ठीक है, आप देख रहे हैं टीम वन का जो नाम है वो विनिंग टीम के बराबर पे हो, देन वहां पे प्रिंट हो जाए वन, एल्स अगर नहीं है तो वहां पे आ जाए जीरो। और मैं इसका एंड कर देता हूं और मैं इस केस को नाम दे देता हूं एस विन फ्लैग, ठीक है, मैं इसको नाम दे देता हूं। और सेम मैं क्या करता हूं, इसी को कॉपी करता हूं और कॉमा देके यहां पे भी मैं इसे पेस्ट कर देता हूं। बस अंतर इतना होगा कि टीम वन की जगह टीम टू, क्योंकि पहली जो क्वेरी थी वो हम टीम वन के नेम के लिए लिख रहे थे और जो सेकंड वाली है वो टीम टू के लिए। अब होगा क्या, जो भी टीम जीती होगी, यानी जहां पे भी टीम का नाम विनर टीम के बराबर होगा वहां पे वन प्रिंट हो जाएगा। मैं इस पूरे को एक बार प्रिंट करके दिखाता हूं। देखिए, इंडिया पहला मैच जीता है, उसके बाद ये नहीं जीते, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और इंडिया एक एक मैच और जीता है, ठीक है। तो इतना काम हमारा हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको एक cte के अंदर डाल देते हैं, ठीक है। मैं इसका नाम दे देता हूं cte एस, ठीक है। तो ये हमने यहां पे डाल दिया। अब हम यहां से फैच कराएंगे डेटा और उस कैलकुलेशन के फॉर्मूलोज को भी लिखेंगे जो हमें लेने हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं लिखता हूं यहां पे सेलेक्ट स्टार फ्रॉम cte। अब यहां पे हमें कौन-कौन से कॉलम चाहिए थे। सबसे पहले हमें चाहिए था टीम का नाम। मैं स्टार को हटाता हूं और टीम नेम लिख लेता हूं। तो टीम नेम यहां से मेरा cte टेबल जो हमने नई एक Common Table Expression लिखी थी वहां से निकल के आ जाएगा। दूसरे नंबर पे हमें चाहिए था टोटल प्लेड मैचेस, ठीक है, कि किस टीम ने कितने मैच खेले। जितनी भी टीम यहां पे है उसके आगे वन या जीरो लिखा है, यानी कि जितनी भी टीम ने मैच खेले होंगे उसके आगे कुछ ना कुछ नंबर है, वो वन भी हो सकता है, जीरो भी। यानी हर टीम की जो अवेलेबिलिटी है वो उतनी बार है यहाँ पे जितनी बार उसने मैच खेले हैं। तो अगर मैं इसे काउंट करा लेता हूं तो मेरा यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ मैचेस आ जाएगा, ठीक है। मैं कॉमा करता हूं और यहां पे लिखता हूं काउंट ऑफ विन फ्लैग, ठीक है, जो हमने निकाला था इसका हमने काउंट कर दिया, अब चाहे वहां पे वन हो चाहे जीरो हो, ठीक है। और इसको मैं दे देता हूं एज टोटल प्लेड मैचेस, ठीक है। और अब मैं क्या करता हूं यहां पे इसको मैं कर देता हूं टीम नेम को ग्रुप बाय। क्यों? क्योंकि यहां पे अगर कोई भी टीम दो बार आ रही है तो उसको मेरे को एक बार ही दिखाना है और उसके आगे टोटल उसका काउंट दिखाना है कि कितने मैच उसने खेले, ठीक है। मैं इसको एक साथ रन करता हूं। cte हमेशा फैचिंग क्वेरी के साथ रन होता है। अब देखिए, ऑस्ट्रेलिया ने दो मैच खेले हैं, इंडिया ने दो मैच खेले हैं, इंग्लैंड ने दो मैच खेले हैं, न्यूजीलैंड ने एक, साउथ अफ्रीका ने और श्रीलंका ने दो। तो ये आ गया हमारा टोटल पेड मैचेस। और इसके लिए हमने क्या करा, काउंट करा।
कॉमा सेकंड नंबर पे हमें दिखाना था कि किस टीम ने कितने मैचेस जीते हैं। अब अगर मैं ये वाली क्वेरी रन करूं, यहां पे देखिए जिस टीम ने भी मैच जीता है उसके आगे वन लिखा है, यानी कि अगर मैं इसका सम करा दूं विन फ्लैग का तो वो पता चल जाएगा कि कौन सी टीम कितने मैच जीती है। तो मैं यहां पे आता हूं और लिखता हूं सम ऑफ विन फ्लैग, ठीक है, एस क्या है ये, टोटल वॉन मैचेस, ठीक है। अब इसको भी मैं रन करके दिखाता हूं आपको कि कैसा आउटपुट आ रहा है। देखिए अब ये यहां पे दिखा रहा है कि किस टीम ने कितने टोटल मैचेस खेले और कितने वॉन करे हैं, ठीक है। थर्ड हमें दिखाना है कि कितने मैच हारी है टीम। अब देखिए जब हमने ये निकाल दिया कि टोटल प्लेड मैचेस कितने हैं और टोटल वॉन मैचेस कितने हैं, तो अगर मैं टोटल प्लेड में से टोटल वॉन मैचेस हटा दूं यानी माइनस करा दूं तो मेरे को पता चल जाएंगे कि किस टीम ने कितने मैच हारे हैं, ठीक है। तो मैं करता हूं कॉमा एंटर, मैं इस काउंट को ले लेता हूं यहां से minus sum of win flag, यानी पूरे काउंट में से मैंने हटा दिया जितने भी जो टीम जीती है वो मैचेस। इसको मैं लिख देता हूं एज टोटल लूज मैचेस, ठीक है। और यहां पे मैं कर देता हूं ऑर्डर बाय किससे, टोटल वॉन मैचेस, और वो भी डिसेंडिंग में, यानी जिससे जो टीम ज्यादा जीती है उसका नाम सबसे टॉप पे आ जाए। अब मैं इस पूरे को रन करता हूं। अब देखिए इंडिया ने दो मैच खेले, दोनों जीते हैं, एक भी नहीं हारा। तो जो सबसे ज्यादा जीती है वो ऊपर आया है, उसके बाद उससे कम वाले। तो आपने देखा कि किस तरीके से हमने क्वेरी लिखी है यहाँ पे। सबसे पहले यहाँ पे हमने Common Table Expression का यूज करा, हमने यहाँ पे Union All का यूज करा, उसके बाद काउंट सम और कुछ सिंपल फॉर्मूले के साथ ग्रुप बाय लगा के अपना आउटपुट निकाल दिया। I hope आपको आज की क्वेरी अच्छी लगी होगी, तो प्लीज लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपके पास भी इस क्वेरी को सॉल्व करने का कोई और तरीका है तो आप हमको कमेंट सेक्शन में लिख के दे सकते हैं।